suji upma बनाने के लिए हमने एक कप suji लिया है और ये थोड़े से हरे प्याज को हमने बारीक काट लिया है और थोड़ा सा मटर भी लिया है हमने, दो चम्मच घी लिया है और एक प्याज को हमने बारीक काट लिया है, एक टमाटर भी हमने बारीक काट लिया है और एक गाजर को हमने बारीक काटा है और हरी मिर्च को इस तरीके से हम बीच से काट करके रख लिए हैं। इस तरीके से आप देख सकते हैं हरी मिर्च को ऐसे हमने काट के रख लिया है। अब गैस ऑन करेंगे और गैस पे चढ़ाएँगे एक पैन और पैन को थोड़ा सा हम गर्म होने देते हैं। जब पैन थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो इसमें डालेंगे हम एक कप जो suji हमने लिया था उसको डाल के हम इसको रोस्ट करेंगे, यानी इसको भून लेंगे। ऐसे चलाते हुए हमें इसे भूनना है। आप देख सकते हैं इसे हमें लगातार चलाना है और लगातार चलाते हुए ही इसे हमें भूनना है, यानी कि रोस्ट करना है। और इसको गोल्डन होने तक हम अच्छी तरीके से भून लेते हैं suji को और गोल्डन होने तक भून के और फिर इस suji को हम किसी बर्तन में अलग निकाल लेंगे। और देखिए हमारा suji गोल्डन हो चुका है। अब इसको हम किसी बर्तन में निकाल लेते हैं। अब इसी पैन में हम थोड़ा सा मूंगफली, दो चम्मच के करीब में हमने मूंगफली लिया था और मूंगफली को ऐसे हम डाल के इसको ऐसे ही बिना कुछ भी घी तेल कुछ भी नहीं डालेंगे, ऐसे ही इसको रोस्ट कर लेंगे, यानी कि इसको भी हम थोड़े से भून लेंगे, इसको पका लेंगे। अब इसको भी हम निकाल लेते हैं किसी बाउल में और इसी पैन में हम डालेंगे दो चम्मच घी। घी हमने डाल दिया है। अब इसको स्पैचुला की मदद से ऐसे फैला देंगे, घी को चारों तरफ हम फैला देते हैं। और उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा और जीरा जब चटक जाए तो इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च, जिसको हमने बीच से काट लिया था और कुछ करी पत्ते को हमने धो के रख लिया था उसको डाल देंगे। अब जो प्याज हमने काट के रखा है बारीक उसको डाल देंगे, टमाटर भी डाल देंगे और गाजर को भी डाल देंगे, हरी हरी मटर और हरी प्याज को भी डाल देंगे और इसको दो तीन मिनट तक लो फ्लेम पर ऐसे चलाते हुए इसको हम पका लेंगे। इसको लो फ्लेम पे ही हमें पकाना है, ऐसे चलाते हुए इसे दो तीन मिनट तक हमने इसे पका लिया है। और दो तीन मिनट के बाद इसमें हमने डाला है एक चम्मच के करीब में नमक। नमक हम टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। इसमें हमने एक चम्मच के करीब में हमने नमक डाला है। आप अपने टेस्ट और क्वांटिटी के अकॉर्डिंग नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब नमक डाल के इसको हम लो फ्लेम पे ही दो तीन मिनट तक ऐसे पका लेंगे और इसको चलाते हुए हमें दो तीन मिनट तक पकाना है। फिर इसमें हमने डाला है आधे चम्मच के करीब में चिली फ्लेक्स, यानी मिर्च कुटी हुई हमने इसमें डाल दिया है और डाल के इसको मिक्स कर दिया है। और मिक्स करके इसको हम ऐसे चलाते हुए इसको पकाएंगे। फिर जो हमने मूंगफली को भून के रखा था, यानी कि रोस्ट करके रखा था, इसमें डाल देंगे और इसको इस तरीके से हम इसको चलाते हुए इसको हम पकाएँगे, यानी कि तीन चार मिनट तक हमें लो फ्लेम पे चलाना है पकाना है और इसको चलाते हुए हमें पकाना है। इस तरीके से बीच बीच में हम चलाते रहेंगे और जब हमारे तीन चार मिनट पूरे हो जाएँगे, फिर इसमें हम डालेंगे पानी। हमने दो कप के करीब में पानी डाला है, आप देख सकते हैं हमने दो कप पानी इसका इस्तेमाल किया है हमने इसमें। और पानी डाल देने के बाद इसको एक दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे ऐसे मिक्स कर लेंगे और इसको एक दो मिनट तक पकाएँगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं एक दो मिनट तक हमें पकाना है। और अब हमारे एक दो मिनट पूरे हो चुके हैं। अब जो suji हमने रोस्ट करके रखा था, यानी कि भून के रखा था, उसको इसमें डाल देंगे और इसको हम क्या करेंगे, कैसे मिक्स कर लेंगे suji को इसमें डाल के और इस तरीके से हमें मिक्स करना है और मिक्स करके इसको हमें पकाना है। इसको कढ़ाई छोड़ने तक हमें पकाना है। आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने मिक्स कर लिया है और इसको कढ़ाई छोड़ने तक हम पका लेंगे इसको। अब देखिए ये कढ़ाई छोड़ने लगा है। अब हम इस इस स्टेज पे हम अपना गैस ऑफ़ कर देंगे और गैस ऑफ़ कर के फिर इसको हम सर्व करेंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी खिली खिली हुई और टेस्टी तैयार हुआ है हमारा उपमा। काफ़ी खिला हुआ, खिली खिली हुई और टेस्टी तैयार हुआ है। इसको अब हम सर्व कर लेते हैं। इस तरीके से हमने एक प्लेट लिया है और इस पर इसको हम सर्व करेंगे। ये काफ़ी टेस्टी तैयार होता है फ्रेंड्स, आप आप भी देख सकते हैं। इस तरीके से हमने।